दिन के उचाले में और रात के अंदिरे में हर अप्राद पर है हमारी कड़ी नजर जुर्म के हर कबर से कराएंगे आपको रूब रूब दिल्ली से सटे फरीदाबाद में लोटरी कमेटी की आर में देव व्यापार का काला धंधा कर रहे गिरों का भंडा फोर हुआ है इसमें पुलिस ने 15 युवतियों समेच 44 लोगों को हिरासत में लिया है मामला नीलम बाटा रोड स्थिद अबन होटल एंड रेस्टोरेंट का है वहाँ बुधवार राथ छापे मारी कर पुलिस ने 44 लोगों को हिरासत में लिया है होटल में बड़ी संख्या में शराब की बोतले और शराब से भरे हुए गिलास भी मिले है अरेस्ट किये गए 44 आरोपियों में 29 युवक तथा 15 युवतिया है जिसमें इश, पवन, राम, मनोज, अर्जुन, अंचित, राजीव, दुश्यंद, धननजे, पवन, सुनील, विकास, रोहित, अंजनी, उजवल, जसबीर, कपिल, अनिल, पुनीत, अरुन, अनिल, नवी शिवम, राजेश, लक्की, अनिल, समरजीत, कमल, तथा राकेश नामक युवक शामिल हैं। इसमें रोहित पलवल का रहने वाला है तथा बाकी सभी युवक फरीदाबाद के रहने वाले हैं। निशा सहित सभी युवति दिल्ली की हैं। गुप सूतरों से मिली जानकारी के बाद पुलिस ने वहां रेड की थी। इससे पहले दो पुलिस कर्मियों को नकली ग्राहक बना कर होटल में भेजा गया था ताकि आरोपियों को रंगे हाथों पकड़ा जा सके। थाना प्रभारी अरजुन ने 2000 रुपे का नोट साइन करके पुलिस कर्मी को दे दिया ज पुलिस कर्मी ने साइन किया हुआ नोट वहां पर मौजूद युवती जिसका नाम निशा था उसको दे दिया। इसके बाद थाना प्रभारी ने पूरी फोस के साथ रात करीब 10 बजे होटल में दविश दे दी। इस दोरान कई युवक युपतियों को शराव के नशे मे अशलील डांस करते आपती जनक हालत में पाया गया। बचने के लिए कुछ ने खुद को कमरे में बंद कर लिया था। जिसके बाद पुलिस ने कमरे की कुंडी को तोड़ कर उन्हें बाहर निकाला। पुलिस पूचताच में सामने आया कि इश नाम के व्यक्ति ने यह पा काराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है। रहे हर पल चौकस। और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को सब् सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना न भूलें।